नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम सौरव है और आज आप सब के बीच में मैं एक वो भूली दास्ता लेकर आया हूँ जो आज फिर से यादा गई एक समय था जब बिहार में बहुत जंगल हुआ करता था, जंगल था तो फिर जंगल राज भी हो गया अब तो ना जंगल है ना राज है ना नौकरी है ना कोई कामकाज है इस पोस्ट से हम किसी पार्टी को सपोर्ट या रिजेक्ट नहीं करना चाहते हैं बस अपना अनुभव सुना रहे हैं जो एक युवा के रूप में महसूस किये थे हमारे जीवन के किशोरा वस्था से लेकर एक नौजवान बनने का सफर हमने लालू जी के राज में ही पूरा किया था जब तक नितीश बाबू आते तब तक बिहार हम से छूट गया और ऐसा छूटा कि नितीश बाबू पिछले 18 साल राज करने के बाद ही वापस नहीं बुला पा रहे हैं जब हम चौथा क्लास में थे तब लालू जी मुख्यमंत्री बने गल्फ वार चल रहा था उनको साइकील पर विधान सभा जाते हुए देखके कजब लगा साथ में सभी सीनियर बाबू लोग पुलीस अफसर बॉडी गाड सब लोग एटलस साकल पे पैडल मार मार के पिछे आते हुए मंडल और मंदिर का जमाना था वो जब अडवानी जी का रत गुजरा तो हमारे घर से भी लोग रजंदा नगर ओर बिच पर तैनात थे उनका दर्शन करने हैं तो एक बात तो हैसा है लालू जी का हिम्मत का दाद देना पड़ेगा कि उन्हेंने अडवानी को उस समय अरेस्ट कर लिया जब देश में हिंदित्व की सुनामी चल रही थी लालू जी को एक और बात का श्रीय जाता है दबे कुछलों कुछले लोगों के गले में आवाज भनने का बहुत सारे मिडल क्लास पड़े लिखों जिनमें मैं भी शामिल हूँ उनको बहुत मुश्किल से ही समझ या नहीं भी समझ आता है कि आखिर बिहार की वैसी दुरगती करने के बाद भी लालू जी की पार्टी इतनी बरी राजनीतिक ताकत आज भी क्यों है खेर वो सब छोड़िये हमको तो अपना अनुभव सुनाना था अगर आप बिहार में उस कालखंड में पढ़े पले बढ़े हो तो शायद आपका भी ऐसा ही अनुभव रहा हो गारिमत से हम पटना में पले बढ़े गरिमत से इसलिए बोल रहा है क्योंकि पटना ही थोड़ क्लास कॉलनी में मिडल क्लास परिवार पिता आख के डॉक्टर हमें कभी-कभी लगता कि पिता जी फलाना डॉक्टर के जैसा कहनी पैसा पीटते हैं हमें भी इच्छा होती कि ब्रांडेट जीन्स पहने फ्लाइंग मशीन लिवाइज यहां तर्स सस्ता हुआ नियूपोर् करते तो क्या बात होती वैसे कुछ समय बाद यही बात वरदान साबित हुई जब पटना में दिन दहाड़े डॉक्टर या उनके बच्चों को अगवा किया जाने लगा और हम कोई सुनी-सुनाई बात नहीं कर रहे हैं साहब चार घर छोड़के एक डॉक्टर साहब रहते हमें प्रकास यहां की अबहरन देखने की कोई जरूत नहीं है यह सब लाइव हुआ है अमारी आखों के सामने डॉक्टर साहब गणिमत से छूट गए कुछ समय पश्यात हमें भी थोरा डर लगता कि कहीं अपने को भी कोई न उठा ले जाए सुमंद सौरव जैसे मैगजी या बरहवी के बाद बिहार छोड़ देते थे बोरिंग रोड में कोई एजेंट का फोन नमबर छपता था करनाटा क्या महरास्टरा के इंजिनिरिंग कॉलेज में अडिमिशन है तू आजकल तो सभी बच्चे कोटा चले जाते हैं बगर हम उन सब चक्करों में नहीं परे बिहार कंबाइंड निकाले फिर पटना के ही महान बिहार कॉलेज इंजिनिरिंग जो कि अब एनाइटी हो गया है उसमें दाखिला पा गए नितीज जी भी वहीं से ही पड़े हैं हमारे सूपर सीनियर है नितीज जी थर्ड येर में पहुंचे तो पिता जी के सामने हमने अ अब जो लोग उस समय के बिहार से वाकिफ नहीं हैं उनको शायद ये दूसरी शर्त थोरी अटपटी लगे जी नहीं ऐसा नहीं कि पिता जी हीरो होंडा के शेयर में भकस के पैसा गवाए थे या उनका कोई भारी दुश्मन हीरो होंडा पे चलता था कारण था मोटरसाइक प्राज्शन दिया हमने सोचा की ठीक ही है टी-शेट जीन्स की जगा कुरता पैजामा में गम चालेज बहने करते बहित घूसेंगे तो स्टूडेंट के जगा प्रोफेसर सहीब लोगे उस दिन बंक मार देंगे। खैर एक बार बजाज परसल पलसर की तरफ भी जुका हुआ परन्तु भाई हमें अपनी मरदानगी पर कोई शक नहीं था सहब जो ऐसी मोटर साइकल खरीदनी की जरुत पर जा जिस पर हमारे डेफिनेटली मेल होने की पुष्टी हो। ये अलग बात थी कि आवंटित राशी में पलसर का न पल आपाता न सर फिर क्या बजाज बॉक्सर जिन्दावाद। परन्तु यहाँ एक और कारण था जो हम इतनी असानी सी हीरो हंडा पैशान या स्लीक का सपना छोड़के बॉक्सर पर तयार हो गये। हम दूसरे कॉलियों म स्टेशन रोड से खरदा हुआ नकली लेदर का बूट, अमेरिकन रैप सिंगर स्नूप डॉक जैसा अंदाज था बाबा का, एकदम चिल और गजब का वन लाइनर मारता था, ऐसा तंज कस्ता कि सामने वाला मू बा देता, मगर एक दिन नियती के सामने बाबा की जुमान ब भयानक भीड, उसकी बॉडी को शब वाहन में डालते समय एक हलकी सी जलक मिली, साथ में खेलता था, मतलब एकदम अचानक से, फिर कुछ दोस्तों से पूरी जानकारी मिली, शायद फादर भी थे साथ में, बाबा ने बाइक छिनने वाले को भी मजाक में ही कोई तंज मारा था, उसने सिधा सर पे कटा लगा के ट्रिकर दबा दिया, उन दिनों क्रिमिनल लोगों को भी डिगरी मिलती थी, बाइक छिनने वाला समझे कि मैट्रिक पास है, तो मर्डर करने वाला पोस्ट ग्रेजुएट, बिहार ओपेन उनिवरस्टी में ये डिगरीयां रोज रात क के अंधिरे में बाटी जाती थी, बाबा वाली घटना का संग्यान लेते वे, हमने सोचा कि बॉक्सर लेने में ही भलाई है, वरना किसी दिन दानिक हिंदुस्तान अखवार के पटना शहर वाले पेज में, कोने में पांच लाइन का न्यूज आइटब बनके रह जाएंगे हम भी, लालू राज के पंद्रह सालों में बहुत कुछ हुआ है, उस पर आपको और लोग खूब सारा ज्यान दे देंगे, हमको तो इधर कुछ नव्यूकों से भी फिडिबैक मिला है, कि वो सब बाते मत कहिए, इमज खराव होता है, इत्यादी, हमें लगता है कि भाई हम उनने तो वो सब अन्भव किया है, उन अन्भव को जिया है, हमारे लिए कोई किमवदंती नहीं है वो सब, और अगर आप इतिहास को भूल जाएंगे, तो इतिहास आपको वापस याद दिला देगा, आजमा के देख लिजिए, नितीज जी के बारे में क्या लिखें, अब से चीप लेवर सप्लाई करता है, अब यहीं फैक्टरी लगा दीजगा तो गुजरात के फैक्टरी में कौन जाके बारहजार में काम करेगा, हम इधर बैंगलोवर में रहते थे, वहाँ पे आप आरकेपूरम से सरजापूर रोड तक ड्राइव कीजिए, 15 किलोमेटर होगा, इस आउटर रिंग रोड के इलाके में जहां पहले बैल गाड़ी और बैल से लोग खेट जोते वे दिखते थे, आज 100 से ज़्यादा मल्टी नैशनल कमपनियों के चमकीले चमकीले दफतर हैं, आपका गरदन तेड़ा हो जागा देखते देखते, Microsoft, Amazon, Google, और अभी नागवारा या वाइट फिल्ट का बात भी नहीं किये हैं, बने हम समझना चाहते हैं कि IT जैसा सरल साउध्योग में आखिर करना क्या है सरकार को, सिर्फ एक धंग का infrastructure बना के देना है, बना दीजिए एक special economic zone, ना कोई cold chain का लफड़ा, ना कोई green coat से लड़ाई, एक special economic zone बना है और बड़ा-बड़ा seminar hall बना है, अब वहाँ seminar किसका होगा भगवान जाने, ठीक है, मानते हैं काम हुआ है, सडके, पुल, कानून विवस्था में सुधार हुआ है, बगर दिल पे हाथ रखके कहिए कि ये सच नहीं है, कि इससे बहुत जादा होना चाहिए था, अब double engine सर platform पे ही खड़ी है, अब चुनाओ का नतीजा अगले साल जो भी चुनाओ होगा, उसका जो भी हो, अब समय आ गया है कि बिहारीयों को बिहार में ही काम मिले, blue collar, white collar, no collar, सब को यहीं पे काम मिले, हम लोग भी अपने अपने गाउं शेहर में ही रहें, और स्विगी या जोमे podcast, अच्छा लगा हो, पहले दो साल, तीन साल पहले लिखे थे ये, थोड़ा दिल से लिखे थे क्योंकि ये कहानी हमारे life की ही कहानी है और शायद आप लोगों को भी कहीं ने कहीं ये कहानी हिट करेगी, किसी को, किसी party या किसी political इसके against नहीं है, I've tried to be as a political as I can, दोनों झारता है टूनुटर किसी एवरयत वा कि ये किसी को बेंगा थे ये क्या किस्टài ये साल, पहले दो आप सकतिस्का लिखे लिए कि ये की हमा शिखे से वी ये थे ये क्या आपन रमे किसी वे वेलेत सो रिखे ही, कि बश़ा एम, ये